बाड़ दोस्तों, हवे आपने पाठनू श्रवाण करिये। हजारों वर्ष पहलानी आवाज छे। ए समय बाड़को आश्रम मा बनवा जता। आश्रम घरनी पासे न होई। बाड़क सातेक वरशनों थाई, इटले एने उपनेन संस्कार करवा मा आवता। पची ए बटुक कहवातो, ए दूर आश्रम मा बनवा जतो, आश्रम मा बारेक वर्ष सुधी बनवानू रहतू, बनतर पुरु थाया पचीज, गेर पाचा आववानू, दिवाडी के उनाड़ानी रजाओ न हती। गाम थी दूर वनमा आश्रम होई। गुरु अने विद्यार्थी साथेज रहे। आश्रम ना जीवनमा खुबज शिस्त रहती। बनवानी साथे दरेक ने काम पण करवानू रहतू। गुरु जी जे कहे ते काम। वहली सवारे उठी, नाही, दोई, सव गुरु जी पासे पहुँची जता। प्रार्थना संध्यावंदन थाए। इटले गुरु जी सव ने काम वहची देता। सवारनू काम करी सव बनवा बैसता। बनवा बैस्वानू कोई घटादार रुक्ष्नी छाया नीचे। वडलो होई के आमबो होई के पीपडो होई। एने फरते बटु कोए जाते पर बैसीने सव ने भणावे। सव गुरु जीनी वातने ध्यान्ती सांबडे। मगजमा उतारे। न समझाय तो प्रश्न पुछे। गुरु जी सव ना प्रश्नों ना जवाब आपे। बोजन पछी थोड़ोक वीराम रहतो। वड़ी पाचा सव पोत पोताने सौंपल का आश्रम मा लागी जता। काम पतावी सांज पहला आश्रम मा आवी नाही दोई संत्यावंदन अने प्रार्थना थाता। गुरुजी प्रार्थना बाद उपदेश आपे। कथा वार्ता कहे। सव बटु को बोजन करी समय सर उंगी जाए। आश्रम मा वेद वेदांगो न अध्ययन थतु। अश्वविद्या, शस्त्र विध्या, आयुरुवेद इवा विवीद शास्त्रों नुँ अध्ययन थतु। आ आश्व्रमना जीवनमा मात्र बनवानुज नहीं, पण साथे खुब काम करवानु रहतु। आश्रम मा दरेक जण काम करे, गुरुजी पन काम करे अने शिष्यो काम करे, जिवनमा उप्योगी इवा काम शिखवमा आवता, कोईाव, कोई खेली मा आपक करे, कोई रसोडे काम करे, कोई व्रुक्षो उचेरवानु काम करे, कोई दाब कापी लावी एमा थी आसन बनावता शिखे, दाब कापवा मा कुशड थव पड़तु, कारजी न राखे तो ए दाब आंगलियों मा चीरा पाड़े, कोई पांदड़ाना पत्राडा अने पड़िया बनावे, कोई सुतर कांते, कापड वणता शिखे, कुवा माथी पाणी काडता शिखे, काम करता करता, वस्तु अनी जानकारी मले, अने काममा कुशड पण थवाई, एक काम शिखी लेवाई, इथले बीजु शिख्वा मले, आश्रम जिवननु सुत्र हतु, काम करता जाओ, अने काम शिहता जाओ, विश्वा मित्र मुनी नो आवोज एक आश्रम हतो विश्वा मित्र मुनी खुब गिनानी हता एमने त्या शिश्यो पन तेजस्वी आवता त्या वारोणी नामनो शिश्य हतो बणवामा खुब ज होशियार सवारे शिखवाडियु होई ते सांचुदी मातो एने याद रही जतू कारण के आखो दिवस ए मनमा एनूज रटन अने विचार कर्या करतो गुरुजी ने ए जाज जातना प्रश्णो पूछतो गुरुजी एनी शंकाओनू निराकरण करता गुरुजी ने पण एक गमतो वारुणी ने अध्ययन खुब गमतू पण काम करवामा एने मज़ा न आवती काम करती वखते ए बणवाना विचार करतो काम बाजुए रही जतू सांज पड़े सव शिश्यो काम व्यवस्थित पतावी पाचा फर्या होई पण वारुणी मोडोच पड़े एनू काम पण अधुरू ने अव्यवस्थित रहतू एने हवे काम करवानो कंटालोज अव्वा माड़े हतो एने थतू हुँ अही बणवा आव्योचू विद्वान थवा आव्योचू मारे आवा कामो शा माटे करवा जुईये क्यारेक बिजा शिशो आगर ते आहू बोली जतो गुरुजी ने काने आ वात पहुँची हती पण तेवो तक मड़े तेनी राह जोता हता इदिवसे वारुणी ने कुवा पर रेंट चलावानू काम सौप्यो हतू गुरुजी पोते अन्या शिश्यो साथे खेतर मा काम करता हता वारुणी ना मन मा सवारे गुरुजी ये शिखवेलू चाल्या करतू हतू यगनो वडे देवोनी आरादना करवी एह आपनो पहलो दर्मा छे पच्छी गुरुजी ये शू कहुँआतू आम विचार करता करता वारुणी ना हाथपक चाल्ता अठकी गया रेंटफर तो बंध थाई गयो एना घड़ा मा पाणी आउतू बंध थाई गयू थाड़ा मा पाणी रेडा तो अठकी गयू याथी दोर्यामा अन्ने दोर्यामा थी केतरमा जतो पाणी पन बंद थाई गईू खेतरना काममा विलंब थायो बदाने कारणीनी खबर हती वारुणीने जे काम सौपाई तेमा अवूज थाई गुरुजीने थायू के आसारी तक छे तेयों खेतरमा थी कुवा तरफ आव्या एमने जोयू कि वारुणी रेंट पर बैठेल छे पन रेंट चालतो नथी एनों द्यान क्याक बीजेज छे गुरुजी ये पूछियू वत्स आ रेंट के मटकी गईू अने तू श्यानों विचार करे छे वारुणी एकदम चौकी गईू एने गुरुजी ने वंदन करया अने पोतानी स्थिती छावर वा माड़यो इतो हूँ जरा तमे बनावेल रूच्चा याद करतो हतो इटले रेंट जरा अठकी गईू जुआ फरीती चाल्यो गुरुजी बोलिया रूकाई जा आ रेंट कुवा थाडू बराबर जुईले रेंटना गड़ा किवी रित गोटफाया चे जोया गुरुदेव ए गड़ा उन्धा चत्ता थाए तोशू थाए कुवा माथी पाणी निकड़े नहीं गुरुजी आ रेंट उची मेह नते कुवा माथी पाणी बहार काड़े चे आ रेंट थाडू दोर्यो अने नीक नी व्यवस्ता शोधी काड़ेनार व्यक्ती ग्णानी के अग्णानी गुरुजी ये पूछियू ग्णानीच कहवाई गुरुदेव अग्णान पोथी माथी नती मड़तू बणवाथी नती आवतू काम करता करता सुझे चे काम करता करता जने बुद्धी लड़ावी अने रेंट बनाव्यो एपण ग्णानी चे पोथे बुद्धी पुर्वक काम करियू कुशर्ता दाखवी अने बीजाओने पण मदत करी जे काम्थी ग्णान वदे ए पण विद्यात चे ए पण एक प्रकार्नो यग्णत चे वत्स बस गुरुजी आ यग्णे एटली शुँ एनो जुहू विचार करतो हतो हवे मने समझायू हजु गणू वाकी चे सांजे संध्यावंदन वखते एनी वात करीशू एम कही गुरुजी खेतर तरफ चाल्या गया वारुणीना हाथपग साथे एनो मन पन जोडायू एने बमना जोरे काम कर्यू हाथपग जरा दुखता हता पन मन मा गणो उत्सा हतो सांजे गुरुजी ए शरुआत करी तमने खबर चे के कुवा माथी रेंट वड़े पाणी थाड़ा मान ने पची दोर्या थकी खेतर माँ पहुचे चे पण तमने ख़बर चे के कुवा माँ पाणी क्याँ थी आवे चे बद्धा शिष्यो एक बिजानी सामे जोता हता गुरुजी ये कहिँ सूर्याना किरणों थी पाणी गरम थाई एमा थी वराडबनी वादला बंदाई अने वर्साद रुपे ए पाणी पाचु समुद्रमा जाई पन किटलुक पाणी जमीनमा उत्री जाई छे शोशाई छे दर्तीना पेटाड मा उंडे गणा सरो अरो छे एमा ए पाणी भराई छे एमा थी गणी सर्वाणी निकडे छे भूमीने कोट्ता अवी सर्वाणी हाथ लागे अने कुओ थाई जी प्रजापती बगवाने प्रुत्वी बनावी एने समुद्र पण बनाव्यो अने एने ज मानसने पण घड़्यो प्रुत्वी परना दरेकने हवा पाणी ने खोराक मडे इवी रचना करी इप्रजापती बगवाननों यग्य करवो इटले ज अन्न पैदा करवू व्रुक्षो उचेरवा अने जीवनमा सगवाडो उभी करवी दरेक जन आ आखी व्यवस्थामा पोतानों काम करे ए यग्नाच कहवाई वारोणी ये कहिँ इटले गुरुजी सारू अने बुद्धी पुर्वक काम करता शिखवू एपण विद्या शिखवा बराबर च्छे एमज ने हावच एकलू बढ़ू जीवनमा काम न लागे जीववा माटे जीवनने उप्योगी विद्यापन शिखवी पड़े एक काम करवाथी अने काम मन अने बुद्धी पुर्वक करवाथी ज आवड़े छे काम करता करता बणमू इसाची विद्याचे गुरु जीए समापन कर्यू